नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल पर डेली आप लोगों के लिए UPPCL TG two Bihar state power holding company सभी टेक्निकल एग्जाम जहां पे क्वेश्चन आप लोगों के कंप्यूटर के पूछे जाते हैं उसकी तैयारी कराई जा रही है। तो यहाँ पे हम लोग एक एक क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं और जो आज का चैप्टर चल रहा है वो एम एस एक्सेल का चैप्टर है। यहाँ से बहुत से क्वेश्चन आपको देखने को एग्जाम में मिलेंगे, तो हम लोग कम समय में वही चैप्टर को डिस्कस करेंगे जो आप लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा पूछे जाएं। तो आइए हम लोग सभी लोग मिलके एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं और अच्छे से समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लाइक कर लेते हैं और एक बार वीडियो को शेयर कर देते हैं। तो ये काम जल्दी जल्दी आप लोग कर लीजिए। बाकी आप लोग फुल कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं या अगर आप लोग इक्कीस रुपये का टेस्ट जो है ज्वाइन करना चाहते हैं बिहार स्टेट पावर होल्डिंग का या फिर UPPCL TG two का या फिर ट्यूबवेल ऑपरेटर का, कोई भी तैयारी आप लोग चाहते हैं और टेस्ट ज्वाइन करना चाहते हैं तो ऐप का लिंक नीचे दिया गया है, उसको डाउनलोड करके डायरेक्ट वहां पे जाइए, आप टेस्ट ज्वाइन करके अपना स्कोर नंबर चेक करिए कितना आ रहा है। तो ज़्यादा टाइम न लेते हुए हम लोग क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कस करते हैं। देखिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है और यहाँ पे पूछा क्या गया है कि एम एस एक्सेल 2010 का उपयोग विभिन्न प्रकार खाली स्थान में किया जाता है जो सामान्य से लेकर जटिल कार्यों तक उपयोगी होता है। तो यहाँ पे एम एस एक्सेल 2010 का हम लोग विभिन्न प्रकार के उपयोग के लिए करते हैं जो सामान्य और जटिल कार्यों के लिए उपयोगी माना जाता है। तो क्या होता है? ए में गणना करना, बी में मैनिपुलेशन, सी में प्रेजेंटेशन, डी में एक्सप्रेशन। तो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा जो जटिल और सामान्य कार्य कर लिए जाते हैं एम एस एक्सेल 2010 के द्वारा, उसे हम लोग गणना कहते हैं। ठीक है, गणना करने की क्रिया को ही हम लोग यहाँ पे दर्शाते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन होगा वो ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही होगा। ए ऑप्शन हमारा कहाँ पे दिया गया है? ये गणना दिया गया, ठीक है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन सही है। प्रेजेंटेशन मतलब क्या होता है फ्रेंड? प्रेजेंटेशन मतलब ये होता है कि हम किसी चीज़ को वहाँ पे प्रारूप के द्वारा दर्शा रहे हैं, दे रहे हैं, उसे हम लोग प्रेजेंटेशन कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ए ऑप्शन करेक्ट होगा, ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही है। अब आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन 22 नंबर।
और यहाँ पे क्या पूछा गया है कि पेज के ऊपरी मार्जिन में स्थित टेक्स्ट को क्या कहते हैं। पेज जो हमारा होता है उसके ऊपरी मार्जिन का, ठीक है, ये हमारा एक पेज दिया गया है, इसके ऊपरी मार्जिन को हम लोग क्या बोलते हैं, ये चीज़ें यहाँ पे इन्होंने पूछा है, ठीक है। तो ए में देखिए फूटर, बी में कॉलम, सी में हीडर या डी में पैराग्राफ। तो ऊपरी जो कॉलम पेज का होता है, ऊपर मार्जिन में जो टेक्स्ट को ऊपरी क्या कहते हैं, पेज के ऊपरी मार्जिन को हम लोग यहाँ पे हेडर कहते हैं, मतलब ये हमारा यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा सी ऑप्शन सही है। कॉलम क्या होता है फ्रेंड, जैसे हम लोग जो है एक लाइन दो लाइन ये सारे कॉलम को दर्शाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ऊपरी लाइन को बोला गया है तो वो हमारा क्या हेडर होगा, मतलब सी ऑप्शन करेक्ट होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपके सामने ट्वेंटी थ्री नंबर, तेईस नंबर, और यहाँ पे एक्सेल फार्मूला सेल के एड्रेस एस ए मतलब डॉलर्स में आपको दिया गया है, मतलब एस ए एस फोर मतलब सेल के रूप में दिया गया है। तो हमारा ए फोर बोला गया है, क्या ए फोर का जो प्रतिनिधित्व करता है वो कौन करता है। ए में रिलेटिव सेल रिफ्रेश, बी में मिक्स्ड सेल रिफ्रेश, सी में एब्सोल्यूट सेल रिफ्रेश, डी में उपरोक्त सभी। तो फ्रेंड यहाँ पे हमारा अगर cell A four, cell A cell four का जो प्रतिनिधित्व करता है वो एब्सोल्यूट सेल रिफ्रेश करता है। तो ये हमारा कहाँ पे मिल जाता है, सी ऑप्शन पे। तो सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही होगा, ठीक है, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देखिए ट्वेंटी फोर नंबर, और यहाँ पे आपके सामने पूछा गया है कि खाली स्थान ऐसा नियम है जो वैल्यू के पूर्वानुमान में मदद करता है। खाली स्थान ऐसा नियम है जो वैल्यू के पूर्वानुमान में मदद करता है। फाइंड, रिप्लेस या फिर गोल सिक या गो टू। तो हमारा जो फाइंड में मदद करता है, आ, मतलब ऐसा नियम है जो वैल्यू को मदद करता है, वो हमारा गोल स्टिक होगा, मतलब गोल सिक मतलब ये हमारा जो है सी ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है, सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही है। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो है 25 नंबर, और पूछा गया कि एम एस एक्सेल का ऐसा कौन सा फीचर है जो श्रृंखला को तार्किक रूप में दोहराने में मदद करता है। ऑटो सेल या ऑटो करेक्ट या ए बी दोनों या डी में जो है हिटसन। तो यहाँ पे एम एस एक्सेल में जो हमारा फीचर्स श्रृंखला को तार्किक रूप में दोहराने का कार्य करता है वो ऑटोफिल और ऑटो कैरेक्टर दोनों होगा, मतलब यहाँ पे सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही होगा, सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन और 26 नंबर, यहाँ पे क्या पूछा गया है कि M S Excel, M S Excel में करेंसी ऑप्शन किस बार में होता है। ये चीज़ें यहाँ पे इन्होंने पूछा है एम एस एक्सेल में करेंसी बार, ठीक है। तो ए में देखिए फॉर्मेटिंग टूल बार में होता है, बी में स्टैंडर्ड टूल बार में होता है, सी में स्टेटस बार में होता है या डी में फार्मूला बार में होता है। तो फ्रेंड आपको जहाँ पे गणना आदि करना होता है वहाँ पे हम लोग फार्मूला बार का प्रयोग करते हैं और करेंसी ऑप्शन को हम लोग किस में देखते हैं, फॉर्मेटिंग टूल में देखते हैं। तो फॉर्मेटिंग टूल हमारा कहाँ पे मिल जाता है, ए ऑप्शन में। तो ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही होगा, ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इन्होंने यहाँ पे क्या पूछा है नेक्स्ट क्वेश्चन में कि एम एस एक्सेल में मैक्रो ऑप्शन किस मेनू में होता है। एन एम एस एक्सेल में मैक्रो ऑप्शन किस मेनू में होता है, इंसर्ट में, फॉर्मेट में, टूल्स में या डाटा में। तो M S Excel macro option जो पाया जाता है वो हमारा टूल्स में पाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो है सी ऑप्शन करेक्ट होगा, सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही है। फॉर्मेटिंग टूल में हमारा क्या होता है आपको मैंने यहाँ पे बता दिया था, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने करेंसी ऑप्शन को दर्शाया था फॉर्मेटिंग में। इंसर्ट में क्या होता है, नए नए फीचर्स हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं इंसर्ट में, ठीक है। और यहाँ पे जो है डाटा क्या होता है, जैसे हमको किसी का डाटा रखना होता है, ये सारी चीज़ें हम लोग डाटा के रूप में यहाँ पे करते हैं। मतलब किसी का नाम, कोई भी चीज़ें जो है यहाँ पे हम लोग सेव करके रख सकते हैं डाटा के रूप में। बाकी यहाँ पे हमारा जो है सी ऑप्शन सही होगा, टूल्स हमारा ऑप्शन जो है ये हमारा करेक्ट होगा, ये मैक्रो ऑप्शन पे मेनू में होता है, ठीक है। ये हमारा यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो है 28 नंबर, एम एस एक्सेल में सिर्फ डेट डालने के लिए किस फंक्शन का यूज किया जाता है। कहने मतलब ये है एम एस एक्सेल में सिर्फ आपको डेट डालना है तो उसके लिए क्या करेंगे, टुडे का, नाउ का, टाइम का या कैलेंडर का, ठीक है। तो हम लोग को अगर डेट डालना है तो वहाँ पे हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, टुडे का प्रयोग करेंगे, इसलिए हमको डेली डेली अपडेट करना होता है, ठीक है। ये चीज़ें हैं। और टाइमिंग के लिए हमको यहाँ पे टाइम को जो है दर्शाता है, ये आप लोगों को ध्यान देना है। तो यहाँ पे हमारा जो है ऑप्शन मिल जाएगा ए ऑप्शन। ए ऑप्शन हमारा क्या होगा, टुडे। एम एस एक्सेल में सिर्फ डेट डालने के लिए किस फंक्शन का यूज किया जाता है, टुडे का किया जाता है, मतलब ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही है।
उसके बाद देखिए यहाँ पे 29 नंबर, और यहाँ पे पूछा क्या गया है कि एम एस एक्सेल में फेल ऑप्शन, फील ऑप्शन किस मेनू में होता है। तो यहाँ पे हमारा व्यू, फॉर्मेट, टूल्स या एडिट। तो हम लोग को जो है एम एस एक्सेल में यहाँ पे डी ऑप्शन मिल जाता है, डी ऑप्शन पे एडिट होता है। एडिट में हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ऑप्शन मेनू में जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो है डी ऑप्शन करेक्ट होगा, डी ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और यहाँ पे क्या पूछा है, एम एस एक्सेल में इनमें से कौन सा डाटा टाइप नहीं होता है एम एस एक्सेल में, नंबर, करेंसी, लेबल या फिर डेट या टाइम। तो आप लोग जानते हैं कि एम एस एक्सेल में इनमें से जो हमारा डाटा टाइप नहीं होता है वो लेबल होता है। तो लेबल हमारा यहाँ पे क्या दिया गया है, सी ऑप्शन पे। सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट होगा, सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही है, ठीक है। तो ये थे आज के क्वेश्चन। हम लोग यहाँ पे थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। एक एक क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं। इसकी पिछली क्लासेस अगर आपने नहीं देखी है तो प्ले लिस्ट में जाइएगा, वहाँ पे आप लोग जो है कंप्यूटर क्लास करके चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे इसकी सारी क्लासेस आपको मिल जाएंगी। आप जाके वहाँ से सारी क्लासेस देख सकते हैं। एक एक क्वेश्चन को हमने वहाँ पे डिस्कस किया हुआ है और ये क्लासेस आपको मिल जाएंगी वहाँ पे देखने को, ठीक है। और ये सभी एग्जाम के लिए उपयोगी हैं, ना कि एक एग्जाम के लिए। जहाँ पे कंप्यूटर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन सभी जगह पे ये सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो आप लोग जाइए और अच्छी से तैयारी करिए। बाकी आप लोग टेक्निकल तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग जो है फुल कोर्स ज्वाइन करिए, वहाँ पे आप लोग जो है टेक्निकल अच्छे से तैयारी कर पाएंगे। और हैंड नोट्स जो भी चीज़ें हैं ऐप को डाउनलोड करिए, वहाँ पे जाइए आप चेक करिए। और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जो कि आपको सारी क्लासेस मिल पाएंगी। So thanks for watching and bye bye.